हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम क्लास एट के चैप्टर टू ek char wale rekhik samikaran इसकी प्रश्नावली 2.5 करेंगे। इस प्रश्नावली में टोटल 10 क्वेश्चंस हैं और सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने ये है, यहाँ पर ऑब्वियसली हमें हल करना है, इसका मतलब x का मान ज्ञात करना है। तो क्या करते हैं, हम x को एक साइड लेके आ जाएंगे, यानी जिसका मान ज्ञात करना है उसको बाएं पक्ष में लेके आएंगे और बाकियों को दाएं पक्ष में। देखो x अपॉन थ्री दाएं पक्ष में है, हम उसे बाएं पक्ष में यानी लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे। यहाँ ये प्लस में है, प्लस कैसे, क्योंकि x बटे तीन के आगे कोई चिन्ह नहीं है। जब कोई चिन्ह नहीं होता है तो प्लस माना जाता है, तो प्लस का माइनस हो जाएगा बाएं पक्ष में आके। अच्छा, एक बटे चार अपनी जगह पे है, उसे हम जैसा है वैसा उतार देंगे, प्लस है तो प्लस का प्लस ही रहेगा। एक बटे पाँच यहाँ माइनस में है, तो ये जब दूसरी ओर जाएगा तो ये बन जाएगा प्लस। ये हो चुका है, ठीक है। और अब इसको हल करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका एलसीएम ज्ञात करेंगे। तो दो और तीन का एलसीएम सिक्स होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पता होगा कि एलसीएम कैसे निकालते हैं, ठीक है। वैसे सिंपल भाषा में मैं आपको समझाऊं, बिल्कुल आसान तरीका, इन दोनों का आपस में गुणा कर दो, इसका गुणा यहाँ कर दो और इसका गुणा यहाँ कर दो, मतलब माइनस तो लगेगा बीच में, इसका गुणा यहाँ कर दो। ये बहुत आसान तरीका है। यहाँ पर भी ऐसा ही करेंगे आप, चार और पाँच का आपस में गुणा करो, चार पचे होता है बीस, पाँच का ऊपर गुणा करो, पाँच एकम पाँच, ये प्लस आएगा, और चार का यहाँ गुणा करो, चार एकम चार। ये बहुत आसान तरीका है इनको प्लस माइनस करने का। तीन एक्स में से दो एक्स गया तो एक एक्स बचा, पाँच और चार नौ, यहाँ तक सब समझ आ गया। अच्छा, अब देखो यहाँ नीचे सिक्स है, हमें नीचे सिक्स नहीं चाहिए, तो दोनों पक्षों में हम छः का गुणा करेंगे। ये तो कट गया, यहाँ ये कटेगा दो से, दो तिया छः और ये दस, और इस प्रकार से x आ जाएगा नौ तिया सत्ताईस बटे दस। तो या तो आप ये आंसर लिख सकते हैं और या फिर दस, दस दूने बीस, सात बचा, ये दोनों ही हमारे हल हैं, ठीक है। और ये आंसर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर टू में अज्ञात है n, हमें n का मान ज्ञात करना है। और अच्छी बात यह है कि जितने भी यहाँ पे n हैं वो बाएं पक्ष में पहले से ही हैं, तो हमें पक्षांतरण करने की आवश्यकता नहीं है, हमें इधर उधर नहीं लेके जाना है, बस सीधे ही एलसीएम लेके हल करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एलसीएम लेंगे दो, चार और छः का। इनका एलसीएम होता है बारह। कैसे देखो, दो, चार, छः, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, और अब हो गया, है ना। कोई ऐसी संख्या नहीं है जो दो या उससे अधिक को भाग दे सके, तो बेसिकली इनका मल्टीप्लाई कर दो, दो एकम दो, दो दूनी चार, चार तीन बारह, ये हो गया है। आप चाहो तो और आगे कर सकते हो, वो आपकी अपनी इच्छा है, बट कुछ फ़ायदा होगा नहीं इससे। ये तो दो दूनी चार तीन बारह एलसीएम आ चुका है, ठीक है। अब देखो होता क्या है कि दो का बारह में भाग देंगे तो छः बार जाएगा, दो छः के बारह, और जो आता है आंसर उसका ऊपर गुणा कर देते हैं, तो दो छः के बारह छः छः सिक्स एन यहाँ पर आ जाएगा, माइनस चार तिया बारह और तीन तिया नौ, ठीक है। भाग देना है, पहले तीन आएगा, तीन का ऊपर गुणा कर देंगे, प्लस छः दूनी बारह, दो, दो का ऊपर गुणा कर देंगे इस तरह से, और ये है इक्कीस। यहाँ पर अब देखो तो प्लस प्लस वालों को प्लस करते हैं तो ये हुआ दस और छः सोलह एन। ये मेरा तरीका है, जब एक से ज़्यादा प्लस माइनस, जब दो से ज़्यादा हमारे पास प्लस माइनस में चीज़ें हों तो प्लस प्लस वालों को प्लस करते, माइनस माइनस वालों को अलग प्लस करते हैं। एनीवे, तो ये हमने किया, सोलह में से नौ गया, सात आया, तो seven n upon twelve is equal to twenty one. इतना समझ आ गया। अब हमें एन को अकेला करना है, तो इसके लिए पहले तो ये बारह को हटाएंगे और फिर सात को हटाएंगे। तो बारह को कैसे हटाएंगे, दोनों पक्षों में बारह से गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा सेवन एन अपॉन ट्वेल्व, दोनों पक्षों में बारह से गुणा करेंगे, ये बारह से बारह कटा और ये आ चुका है seven n is equal to, ये बारह कम बारह का दो हासिल एक, बारह दूने चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है। और अब दोनों पक्षों में सात से भाग देंगे, तो अब इससे सात कट जाएगा, सात से एक कटा तो यहाँ पे एन आ गया, और सात से भाग देंगे तो सात सात या इक्कीस, सात छः के बयालीस, और ये हमारा आंसर है, ठीक। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें इसमें अज्ञात x है, x का मान ज्ञात करना है। तो जितने भी पद, जितने भी टर्म्स x में हुए हैं उनको बाएं पक्ष में लेके आ जाएंगे। तो ये x पहले से ही बाएं पक्ष में है, ठीक है, ये पहले से ही बाएं पक्ष में है, minus eight x upon three, और ये जो है फाइव एक्स अपॉन टू ये दाएं पक्ष में है माइनस के साथ, तो इसको दाएं पक्ष से उठा के बाएं पक्ष में लेके आएंगे तो माइनस का हो जाएगा प्लस, और ये हो जाएगा फाइव एक्स अपॉन टू, है ना, मतलब ये माइनस था यहाँ प्लस हो गया इस तरह से। और अब जो बाकी हैं यानी सत्रह बटे छः, वो तो ठीक है, यहाँ पे दाएं पक्ष में पहले से ही था, उसका कोई चिन्ह नहीं चेंज हुआ है। लेकिन ये जो सात बाएं पक्ष में था प्लस सात, ये दाएं पक्ष में जाएगा और ये हो जाएगा। तो जिनमें x है उनको रख दिया हमने बाएं पक्ष में और जो बाकी हैं उनको दाएं पक्ष में। यह यहाँ तक सब समझ आ गया। अब लेंगे हम जो भी इनके हर में है उनका एलसीएम। अब देखो x के डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन मान लो। और अब यहाँ पर एक है, तीन है, दो है, इनका लेंगे एलसीएम, तो इनका एलसीएम सिक्स आएगा, सिक्स आएगा, ठीक है ना। आप एलसीएम लेके देखो तो इनका एलसीएम आएगा सिक्स। देखो कोई भी ऐसा संख्या तीन से जाएगा और फिर दो से जाएगा, ये इस तरह से, तो ये सिक्स आ जाएगा, ठीक है, तीन दूनी छः। यहाँ पे हमने सिक्स लिख दिया है। अब एक का सिक्स में भाग देंगे तो छः बार जाएगा और छः का ऊपर गुणा करेंगे तो सिक्स एक्स आ जाएगा, माइनस एज it is, तीन दूने छः, दो आया, दो का ऊपर गुणा किया तो आठ दूने सोलह एक्स। दो का छः में भाग देंगे तीन बार जाएगा और तीन का ऊपर गुणा करेंगे तो ये पंद्रह आ गया, ठीक है। यानी पहले इसका इसमें भाग देंगे, जो आएगा ऊपर वाले के साथ गुणा कर देंगे। यहाँ पे भी आ, सिंपल है, हम यहाँ पे क्या करते हैं कि ये तो ठीक है सत्रह और इसका गुणा यहाँ करते हैं तो ये हो जाएगा बयालीस, छः सत्ते बयालीस और ये आ गया है। यहाँ पे पंद्रह एक्स और छः, ये इक्कीस एक्स हो गया और यहाँ सत्रह में से बयालीस गया तो बयालीस में से सत्रह जाएगा तो सत्ताईस, पच्चीस, पच्चीस माइनस का पच्चीस आएगा, है ना, पच्चीस और सात बत्तीस बयालीस, ठीक है, बटे छः। इक्कीस एक्स में से सोलह एक्स गया, ये हुआ पाँच फाइव एक्स और ये है ये, ठीक है। और अब हम बाएं पक्ष में पाँच और छः को हटाना है, तो कैसे हटेगा, पहले छः से दोनों पक्षों में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा five x upon six into six minus पच्चीस अपॉन सिक्स इंटू सिक्स, छः से छः कटा और ये आ गया है five x is equal to, ये भी छः से छः कटा माइनस पच्चीस। और अब दोनों पक्षों में पाँच से भाग देंगे तो पाँच से पाँच कट जाएगा और ये पाँच पच्चे पच्चीस आएगा। और इस तरह से हमारा आंसर आ चुका है x is equal to minus five.
क्वेश्चन नंबर फोर है, यहाँ पे आप एक नई चीज़ सीखेंगे अगर आपने पहले से नहीं सीखी है तो। तो क्वेश्चन में हमारे पास है x minus five upon three बराबर x minus three upon five, और यहाँ पर हम देखो ये बाएं पक्ष में भी पूरे के नीचे ये अपॉन में थ्री है, दाएं पक्ष में भी पूरे के नीचे अपॉन में फाइव है, अलग अलग कुछ नहीं हो रखे हैं। तो यहाँ पे हम करेंगे इनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यानी वज्र गुणा, आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई वज्र गुणा कर देंगे। तो वज्र गुणन क्या होता है कि पाँच का यहाँ गुणा करेंगे, तीन का यहाँ गुणा करेंगे, ये होता है वज्र गुणा करना। तो ये कैसे होगा देखो, तो पाँच का इधर गुणा करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा, बराबर तीन का इधर गुणा करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। इसको कहते हैं वज्र गुणन करने पर, ठीक है। तो वज्र गुणा हमने किया यहाँ पर, और अब इसके बाद अब तो बड़ा आसान है, आप समझ गए होंगे। पाँच का पहले अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट खोलना है हमें, पाँच पच्चे पच्चीस बराबर थ्री एक्स माइनस नाइन। अब एक्स एक्स वालों को बाएं पक्ष में लेके आते हैं, तो ये थ्री एक्स इधर है, बाएं पक्ष में लेके आएंगे तो प्लस का माइनस हो जाएगा। आप ये मत कहना कि सर ये तो माइनस में नहीं, चिन्ह हमेशा सामने वाला होता है, तो इसके आगे चिन्ह प्लस का है तो अब माइनस हो जाएगा। और ये माइनस नाइन अपनी जगह पे है, उसको उसका माइनस का माइनस डिस्टर्ब नहीं करेंगे, लेकिन ये बाएं पक्ष में से दाएं पक्ष में जब जाएगा तो माइनस का प्लस हो जाएगा, ऐसे। अच्छा, फाइव एक्स में से थ्री एक्स गया, टू एक्स बच गया, सिंपल है। और यहाँ भी एक प्लस एक माइनस का है, माइनस होगा, पच्चीस में से नौ गया सोलह, दोनों पक्षों में दो से गुणा करेंगे जिससे कि ये दो कट जाए एक्स के साथ वाला, दो से ये दो कटा, ये आठ बार गया, और इस प्रकार से हमारा आंसर आ चुका है आठ, करेक्ट। यहाँ पे एक और क्या हम कर सकते थे, एक और किस तरीके से हम कर सकते थे, आप मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, फिर आपको वो आसान लगेगा तो आप कर सकते हो, नहीं तो जो हमने किया वही अप्लाई कर सकते हो। एक और किस तरीके से देखो, यहाँ पर हमारे पास x ये था ना, ये अगर हम इसको अलग अलग कर दें तो क्या हो जाएगा, x बटे तीन माइनस पाँच बटे तीन, ये तीन दोनों के नीचे है तो हमने अलग अलग कर दिया, और दाएं पक्ष में पाँच दोनों के नीचे है, हमने अलग अलग कर दिया इस तरह से। अब इसके बाद x वालों को बाएं पक्ष में लेके आएंगे तो ये x minus three x upon three और ये x अपॉन फाइव हो जाएगा, है ना, क्योंकि प्लस का है माइनस हो जाएगा, और ये अपनी जगह पर है, और ये यहाँ से इधर जाएगा तो माइनस का प्लस हो जाएगा।
अब इसके बाद क्या होगा, इनका एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे तो सिंपल है, तीन और पाँच का गुणा करो, ये आया पंद्रह, पाँच का यहाँ गुणा करो और तीन का यहाँ गुणा करो, ये भी एक तरीका होता है। और यहाँ पर भी वैसे ही है, ये हुआ पंद्रह, तीन का यहाँ गुणा किया तो ये माइनस नाइन, पाँच का इधर गुणा किया तो ये हो गया पच्चीस। ये हो गया two x upon fifteen is equal to sixteen upon fifteen. अब दोनों पक्षों में जब हम गुणा करेंगे पंद्रह से, है ना, इसके बाद तो क्या होगा, आप भी समझते हैं कि पंद्रह से गुणा करके आराम से ये हो जाएगा two x upon fifteen into fifteen is equal to sixteen upon fifteen into fifteen. पंद्रह से पंद्रह घटा, पंद्रह से पंद्रह घटा, और ये टू एक्स बराबर सोलह आ जाएगा। दोनों पक्षों में दो से भाग देंगे तो दो से दो कट के ये आठ आ जाएगा। तो ये भी एक तरीका है करने का, इसे भी सीख लो, अच्छी बात है, लेकिन मुझे लगता है बिल्कुल ये तो आसान तरीका है ही, तो आप ये वाला अप्लाई करना, लेकिन आने दोनों चाहिए। और इससे पहले कि हम अगला क्वेश्चन करें, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ जिसकी ज़रूरत आने वाले क्वेश्चंस में पड़ सकती है। देखिए, ये बात आपको ऑलरेडी पता होगी, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ कि माइनस का जब भी आप माइनस से गुणा करते हैं प्लस आता है, और माइनस का जब भी हम प्लस से गुणा करते हैं तो माइनस आता है। जब भी समान चिन्हों का आपस में गुणा करते हैं तो प्लस आता है, विपरीत चिन्हों का आपस में गुणा करते हैं तो माइनस आता है। यानी अगर हमारे पास माइनस टू है और अंदर मान लो कि फोर माइनस एक्स है, तो ये क्या होगा, अगर हम इसका गुणा करेंगे तो देखो माइनस दो का चार के साथ गुणा करेंगे तो माइनस आठ आएगा। क्यों? क्योंकि एक माइनस और एक प्लस था। लेकिन जब इसका इससे गुणा होगा तो माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, क्योंकि दो विपरीत चिन्ह है तो ये टू एक्स आ जाएगा। इसी तरह से अगर हमारे पास है, अगर हमारे पास ये है तो देखो माइनस सिक्स का माइनस सेवन में गुणा किया तो क्या होगा, छः सत्ता बयालीस, लेकिन ये हो जाएगा प्लस। क्यों? क्योंकि माइनस माइनस का प्लस होता है। लेकिन जब माइनस का प्लस में गुणा करेंगे तो ये माइनस हो जाएगा, क्योंकि अब विपरीत चिन्ह हो गए हैं, तो ये माइनस सिक्स आएगा। ठीक है, तो माइनस प्लस का गुणा हो या प्लस पहले हो माइनस बाद में हो तो भी बात एक ही है, इनका गुणा करेंगे तो भी माइनस आएगा। तो जब भी विपरीत चिन्हों का गुणा होता है प्लस माइनस या माइनस प्लस का, तो माइनस आता है, और समान चिन्हों का गुणा होता है, जैसे प्लस का प्लस के साथ गुणा होगा तो तो खैर प्लस ही आएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो समान चिन्हों का जब गुणा होता है तो प्लस आता है। इस बात को अपने माइंड में बिल्कुल आप बिठा लो। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर हमारे पास है, और इस क्वेश्चन को करने का, करने के कुछ काफ़ी तरीके हैं। तरीके क्या हैं, लेना तो हमने एलसीएम ही है, जो भी तरीका अप्लाई करें। तो एक काम करते हैं, सीधे पहले एलसीएम लेते हैं। वैसे जो बेसिक तरीका है वो ये कहता है कि भाई पहले जो जो चर है यानी जिसका मान ज्ञात करना है, जैसे टी है, उनको उसको बाएं पक्ष में लो और बाकी को दाएं पक्ष में लो। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि ये जो माइनस टू है ये भी इसके साथ में है, थ्री भी इसके साथ में है। अब इनको अलग अलग करने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो मैं दोनों तरीके से आपको बताऊंगा, ठीक है, जिससे कि आपको नॉलेज बढ़े, लेकिन आपका जो मन करे आप वो अप्लाई कर सकते हो एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा। चलो देखो, पहला किस तरीके से हम करेंगे कि सीधे ही इनका एलसीएम ले लो। अब ध्यान से देखो, यहाँ पर चार और तीन का एलसीएम होता है बारह, ठीक है, या ये समझो कि इनका आपस में सीधे गुणा कर दो, क्योंकि इनका एलसीएम सीधे गुणा करके आएगा, क्योंकि इनमें कोई कॉमन नहीं है। तो जब कोई कॉमन नहीं होता है तो सीधे गुणा कर देते हैं एलसीएम निकालने के लिए, ठीक है ना। तो इनका आपस में गुणा किया, अब तीन का इधर गुणा करो, तो तीन का इधर गुणा करेंगे तो क्या होगा ये, और चार का इधर गुणा करो, माइनस है, ध्यान रखना है, माइनस भूलना मत, और ये हुआ टू टी प्लस थ्री बराबर, ये थ्री है, ये टू है, और ये तीन का यहाँ गुणा कर देंगे, ऐसा हम कर देते हैं, ठीक है। जब कोई अकेला इस तरह से होता है, कोई अपॉन में नहीं होता है, तो इसका सीधे गुणा कर देते हैं ऐसे। इतना क्लियर हो गया। अब इसके बाद इसको सरल करते हैं, तो तीन तीन नौ, नाइन टी माइनस सिक्स, और ये हुआ eight t minus twelve upon twelve, ठीक है, बराबर two minus three t upon three. और अब यहाँ पर नाइन टी में से एट टी गया तो ये बचा सिंगल टी, ठीक है, माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व, ये होता है माइनस का अट्ठारह, क्योंकि दोनों माइनस के हैं प्लस हो जाएंगे। इतना समझ आ गया। बारह नीचे आ गया एज इट इज़, और दाएं पक्ष में two minus three t upon three, ये एज इट इज़ आ गया। अब यहाँ पर करेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लाई, वज्र गुणा, जो हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया था। तो तीन का इधर गुणा करेंगे, क्यों हम यहाँ पर गुणा करें? आप ये कहोगे सर यहाँ क्यों आपने वज्र गुणा नहीं किया? क्योंकि यहाँ पर अपॉन में अलग अलग हैं, यहाँ पे और यहाँ पे देखो बहुत अंतर है। अगर आप यहाँ पर देखें तो पूरे के नीचे बारह है और यहाँ दाएं पक्ष में पूरे के नीचे तीन है, तो इसलिए हम वज्र गुणा करेंगे। तो तीन का यहाँ गुणा करेंगे, यह आया, और बारह का दाएं पक्ष में गुणा करेंगे तो यह आया, ठीक है ना। तीन से गुणा करके आएगा थ्री टी माइनस चौवन, बारह दूने चौबीस माइनस बारह तिया छत्तीस टी, और अब क्या करेंगे, वही कि जो t है अज्ञात है, इसको बाएं पक्ष में लेके आएंगे तो थ्री टी तो पहले से ही बाएं पक्ष में है, छत्तीस दाएं पक्ष से बाएं पक्ष में आएगा तो माइनस का प्लस हो जाएगा, और चौबीस अपनी जगह पर है आराम से, चौवन माइनस में बाएं पक्ष में है, दाएं पक्ष में जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। अब ये दोनों प्लस के हैं, इनको प्लस करो थर्टी नाइन टी, और इन्हें प्लस करेंगे तो आएगा सेवेंटी एट, और दोनों पक्षों में हम थर्टी नाइन से भाग देंगे थर्टी नाइन को काटने के लिए, तो ये कटा और इस प्रकार और ये दो बार जाएगा, तो हमारा आंसर आ चुका है t is equal to two. समझ गए? दूसरा क्या हम तरीका अप्लाई कर सकते हैं, वैसे ये सबसे आसान है, लेकिन फिर भी दूसरा जो तरीका है उसमें हम क्या करेंगे, मैं आपको सिंपल यहाँ पे समझा देता हूँ, बाकी आप उसको चाहो तो खुद भी कर सकते हो, कि इनको अलग अलग कर दो। Three t upon four minus two upon four minus two t upon three minus three upon three. आप कहोगे माइनस कैसे आए, तो प्लस था, लेकिन माइनस प्लस का माइनस हो जाता है, और ये आया two upon three minus t. अब टी टी वालों को बाएं पक्ष में लेके जाओ और बाकियों को दाएं पक्ष में लेके जाओ और उसके बाद उन्हें हल कर दो। तो ये भी है, मुझे लगता है ये थोड़ा लंबा प्रोसेस होगा, बट इस तरह से भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास है और यहाँ पर हम देखो अब अगेन वैसा ही क्वेश्चन आ चुका है कि आप यहाँ पर देखेंगे कि ये m है, इसके नीचे कुछ नहीं है, लेकिन अब देखो ये अज्ञात है, ये अज्ञात है और ये अज्ञात है, लेकिन यहाँ पर माइनस वन भी लगा हुआ है, तो अब माइनस वन को यहाँ से यहाँ ले जाने में थोड़ा प्रॉब्लम होगी, तो हम सिंपली क्या करेंगे, सीधे ही इनका एलसीएम ले लेते हैं। तो देखो सीधा एलसीएम ले लेंगे, और करने के इसको बहुत सारे तरीके हैं, आप और भी तरीके से कर सकते हो। अगर आप सीधा ही एलसीएम लेते हो तो देखो यहाँ पर क्या होगा, ढंग से देखो, ठीक है, ये टू नीचे आया, जब यहाँ पर कुछ भी नीचे नहीं होता है तो सीधा गुणा हो जाता है इसका, तो ये हुआ टू एम। अब ध्यान रखना ये माइनस एम, लेकिन माइनस और माइनस ये प्लस हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ तीन का यहाँ गुणा करेंगे माइनस एम, और ये माइनस माइनस का हो जाएगा प्लस अपॉन थ्री। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे टू एम से एम माइनस हुआ तो एम बचा, और यहाँ तीन और दो हो गए पाँच, five minus m upon three. और अब इसके बाद आपको पता है क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, वज्र गुणन। तो तीन का यहाँ गुणा करेंगे और पाँच का इधर गुणा करेंगे, ठीक है ना, इसका इधर और दो का, दो का नहीं, पाँच नहीं, दो का, दो से इधर गुणा करेंगे तो ये हो गया है ऐसा, ये हुआ थ्री एम और तीन एकम तीन, दो पच्चे दस माइनस टू एम। अब एम वालों को बाएं पक्ष में लेके आएंगे तो ये माइनस टू एम था, यहाँ आएगा प्लस टू एम हो जाएगा, और ये तीन यहाँ से दाएं पक्ष में जाएगा तो प्लस का माइनस हो जाएगा, और ये हो गया है फाइव एम और ये हो गया है सेवन। इतना क्लियर हो गया सब कुछ। और अब दोनों पक्ष में हम भाग देंगे पाँच से, जिससे कि ये पाँच कट जाए एम के साथ वाला, तो ये पाँच से पाँच कटा और इस प्रकार से आंसर आ चुका है m is equal to seven upon five. तो ये आंसर है, ठीक है, ये आंसर है। आप इसको और भी भाग दे के लिख सकते हो, एक से ही दो बटे पाँच, ये भी आंसर है, ठीक है ना। वैसे आई थिंक बुक के पीछे ये आंसर होगा, बट ये भी इसका आंसर है, अगर ऐसा है तो भी ये आंसर है। अब हमारे पास ये क्वेश्चंस हैं, ये तो बड़े आसान प्रश्न हैं पिछले क्वेश्चंस के मुकाबले में। तो यहाँ पर हमें टी का मान याद करना है, तो कैसे करेंगे, तीन का अंदर गुणा करेंगे, ये हुआ थ्री टी, और यहाँ तीन का तीन में गुणा करेंगे तो तीन दिया नौ, पाँच का इसमें गुणा करेंगे, पाँच दूने दस, टेन टी, और ये हुआ पाँच, ठीक है ना, पाँच एकम पाँच। जो टी है उनको बाएं पक्ष में लेके आओ तो टेन टी इधर आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का टेन टी, क्योंकि ये प्लस का था, बाएं पक्ष में आएगा माइनस हो जाएगा, और ये नाइन यहाँ माइनस में था, दाएं पक्ष में जाएगा तो प्लस हो जाएगा। थ्री टी में से टेन टी माइनस हुआ सेवन टी आएगा, और ये माइनस का चिन्ह आएगा, ये ध्यान रखना, और यह आएगा फोर्टीन, चिन्ह हमेशा बड़े वाले का आता है। अब यहाँ पर हम माइनस सात से दोनों तरफ भाग देंगे, क्योंकि हमने टी के साथ वाला माइनस सेवन हटाना है। तो माइनस से माइनस कटा, सेवन से सेवन कटा, और ये सात दूने चौदह, और टी आ चुका है माइनस दो, ठीक है, और ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट है, और यहाँ हमने y का मान ज्ञात करना है। तो सिंपली क्या करेंगे हम, ये अंदर गुणा करेंगे, पंद्रह का y से गुणा किया, यह आया पंद्रह वाई माइनस पंद्रह चौको साठ, फिर दो का अंदर गुणा करेंगे तो ये आया टू वाई, लेकिन ध्यान रखना माइनस माइनस होता है प्लस, नौ दूने अट्ठारह, और फाइव वाई प्लस पाँच छः के तीस।
समझ गए आप? अब y वाले एक तो ये है, एक ये है, एक ये, उनको एक साथ लिख देते हैं। Fifteen y minus two y plus five y. देखो पहले ही दाएं बाएं पक्ष में है, अब भी बाएं पक्ष में है, लेफ्ट हैंड साइड में, तो उनका चिन्ह मत बदलना, ओके। बाकियों को हम दाएं पक्ष में लेके चले जाते हैं। आप चाहो तो पहले सॉल्व कर लो फिर लेके जा सकते हो, या आप चाहो तो अभी लेके जा सकते हो, आपकी मर्जी है। साठ यहाँ माइनस का है, यहाँ प्लस में चला जाएगा। तीस यहाँ प्लस में है, माइनस में चला जाएगा, और अट्ठारह यहाँ प्लस का है, माइनस का हो जाएगा, इस तरह से, ओके। यहाँ पर ये हो जाएगा पंद्रह वाई प्लस पाँच वाई, बीस वाई, टू वाई। यहाँ साठ तो प्लस का है, ये दोनों माइनस के हैं, तो इनको माइनस माइनस वालों को हम अलग प्लस करेंगे। ये अड़तालीस हो गया, ये हुआ अट्ठारह वाई, और ये भी हुआ आ, ये हुआ बारह, ओके। दोनों पक्षों में अट्ठारह से भाग देंगे हम, क्यों? क्योंकि y के साथ का अट्ठारह हमें हटाना है। ये तो गया छः दूने बारह, छः तीन अठारह, और y हो चुका है दो बटे तीन, और ये हमारा आंसर है, ठीक है ना। जो मैं आपको यहाँ पे कह रहा था कि कि ये जो स्टेप हमारा है, इसके बाद आप चाहो तो बाएं पक्ष में इनको, जैसे ये है, ये है और ये है, इनको हम हल कर सकते हैं एक साथ, या इनको बाएं पक्ष, ये तो बाएं पक्ष में ही रहेंगे, इनको भी अभी यहीं रखो, लेकिन एक साथ लिख रहे हैं हम, और तीस भी, ठीक है ना। अभी बाएं पक्ष में ही है, चिन्ह नहीं बदला गया है, और यहीं पे फ़िलहाल इन्हें हल करो। तो पंद्रह वाई और पाँच वाई होता है बीस वाई माइनस टू वाई। यहाँ पर ये ये तो सिक्सटी माइनस का है और ये दोनों प्लस के हैं, तो ये हो जाएगा अड़तालीस। बीस में से दो गया हो, ये हुआ अट्ठारह वाई, और ये माइनस साठ प्लस अड़तालीस ये होता है माइनस का बारह, है ना, क्योंकि बड़े का चिन्ह आता है। और अब जो है बारह को आप दाएं पक्ष में लेके जा सकते हो, और अब दोनों पक्षों में, अब मतलब अब तो यही आ गया है जो यहाँ पे था, तो अब ऐसा ही होगा। तो ये भी तरीका है करने का, आपको जो बेटर लगे आप वो कर सकते हैं। मुझे लगता है कि ये ज़्यादा कन्वीनियंट है, लेकिन आप जो भी चाहो उसे कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन, तीन का अंदर गुणा करेंगे यहाँ पे, तो ये हुआ पाँच तीन पंद्रह सेट, तीन का इसमें गुणा करेंगे ये हुआ इक्कीस, ठीक है। माइनस दो का अंदर गुणा करेंगे तो दो दोनों में अट्ठारह और ये माइनस आएगा, माइनस माइनस हो जाता है प्लस बाईस, ठीक है। चार दूने आठ, सॉरी आठ चौको बत्तीस जेड, और चार का अंदर गुणा करेंगे तो तेरह चौको बावन, और और ये माइनस हो जाएगा, और माइनस का सत्रह ये है।
ठीक है, अब यहाँ पे चलो फिलहाल थोड़ा सा आप चाहो तो जेड जेड वालों को बाएं पक्ष में लेके आ सकते हो, बाकी को दाएं पक्ष में, या फिर थोड़ा यहाँ पे हल कर लो और वो काम अगले स्टेप में कर देना। 15z में से 18z गया तो माइनस का 3z बचा, माइनस इक्कीस प्लस बाईस होता है प्लस का वन, ठीक है, ओके। और यहाँ बत्तीस जेड, ठीक है, अपनी जगह पर, माइनस बावन माइनस सत्रह होता है माइनस सिक्सटी नाइन, ओके। और अब हम z वालों को बाएं पक्ष में लेके आ सकते हैं, तो ये बत्तीस जेड बाएं पक्ष में आएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा, ये एज इट इज आया minus sixty nine, plus one दाएं पक्ष में आएगा तो माइनस वन हो जाएगा, माइनस तीन ये z है, ठीक है, इसको दो मत समझना, माइनस तीन माइनस बत्तीस होता है माइनस का पैंतीस z माइनस सेवेंटी, और अब दोनों पक्षों में माइनस पैंतीस से भाग देंगे तो ये कटेंगे, माइनस पैंतीस माइनस पैंतीस, माइनस से माइनस कटा, ये दो बार चला गया, और इस प्रकार से z आ सक आ गया यहाँ पर दो, ठीक। और जो मैं आपको ये कह रहा था कि इस स्टेप में आप क्या कर सकते हो कि z z वालों को एक तरफ लेके आ जाओ, यानी फिफ्टीन जेड माइनस अट्ठारह जेड, और ये बत्तीस जेड वहाँ से इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, और बाएं बाकियों को दाएं पक्ष में, तो जैसे माइनस बावन अपनी जगह पर है, माइनस सत्रह अपनी जगह पर है, इक्कीस प्लस का यहाँ माइनस का यहाँ जाएगा प्लस हो जाएगा, और बाईस प्लस का यहाँ जाएगा माइनस हो जाएगा। तो अब z का मान यहाँ से ज्ञात हो सकता है, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हो, मुझे लगता है ये ज़्यादा कन्वीनियंट है, बाकी आपको जैसा सही लगे। क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पर थोड़ा पॉइंट भी उन्होंने लगा दिए हैं क्वेश्चन को डिफिकल्ट बनाने के लिए, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। 0.25 का दोनों में गुणा करेंगे, ब्रैकेट मतलब ओपन करना है हमें, तो ये हो जाएगा 0 पॉइंट, देखो चार में इसका गुणा करेंगे तो पच्चीस चौको सौ, ये आ गया एफ माइनस, और ये दाएं पक ये इसका इसमें गुणा होगा, मतलब 0.25 का तीन में गुणा होगा तो पच्चीस या पिचहत्तर ये आया। इसका इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा 0.5 आ जाएगा, और नौ में गुणा करेंगे तो नौ पच्चीस पैंतालीस, ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन ये हो गया है, ठीक है। पॉइंट के बाद के दो जो ये लास्ट में ज़ीरोज़ हैं इनको हम हटा भी सकते हैं, इनकी इतनी आवश्यकता नहीं है यहाँ पर। तो सिंपली इसको या तो वन एफ लिखो और या केवल एफ लिख दो। चलो वन एफ लिख दो थोड़ा, हालांकि वन लिखते नहीं है बट थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन करने में कन्वीनियंस रहेगा इसीलिए।
ये अपनी जगह पर है और 0.75 यहाँ माइनस में ही इधर आएगा, प्लस हो जाएगा, plus 0.75। One F and 0.5 F minus करेंगे तो 0.5 एफ हो जाएगा। 1 से आप 0.5 माइनस करो कितना होगा, 1.0 माइनस 0.5, तो ये होता है 0.5 और यह आ गया है। और यहाँ पर 0.75 से इसको माइनस करेंगे तो 0.30 आएगा, बड़े का चिन्ह प्लस आएगा क्योंकि बड़ा प्लस में है। और अब दोनों पक्षों में हम 0.5 से भाग देंगे तो ये तो कट गए। और इसको कैसे काटेंगे, तो यहाँ पर देखो इसके आगे भी देखो इस ज़ीरो का ऐसा कोई यूज़ नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि लास्ट में ज़ीरो है। पॉइंट के बाद यहाँ पे एक अंक है, इधर भी एक अंक है, तो ये हम हटा देंगे और ये सिंपली आएगा तीन बटे पाँच और ये हमारा आंसर है F is equal to three upon five. और यहाँ पे आप डिवाइड भी कर सकते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स। तो दोनों ही आंसर हैं, ये भी और ये भी। ऑलराइट, इसी के साथ इस प्रश्नावली का समापन होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे क्वेश्चन समझ आए होंगे। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने क्लासमेट्स को, फ्रेंड्स को इस चैनल के बारे में बताएं कि इसमें इतने अच्छे वीडियोस आते हैं, बहुत यूज़फुल वीडियोस हैं आपके लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.